नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में RELIANCE POWER STOCK के बारे में डिस्कस करेंगे। RELIANCE POWER STOCK में हमने क्या कहा कि थोड़ा बहुत जो अगर आपको सप्लाई आते हुए दिखेगा वो इन बिटवीन 48 और 52 के बीच में दिखेगा। लेकिन कल हमने देखा कि एक ट्रेंड थोड़े बहुत निगेटिव तो आए, लेकिन डिमांड अगेन क्रिएट हुआ और 52 के ऊपर 70 प्लस तक के लेवल्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस समय जो इस स्टॉक में बड़ी खबर है वो बड़ी खबर है फंड रेज को लेकर के, जिसकी मीटिंग 3 अक्टूबर को होनी है। और यहाँ इस समय अगर मैं आपको दिखाऊं तो ऐसा नहीं है कि बाजार स्ट्रांग है, बाजार में देखेंगे तो बाजार फ्लैट निगेटिव में ही ट्रेड कर रहा है। यहाँ भी अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ देखेंगे कि निफ्टी जो है वो फ्लैट निगेटिव में, bank Nifty flat positive, Sensex negative में, आईटी फ्लैट पॉजिटिव, आईटी बढ़िया और स्मॉल कैप फ्लैट पॉजिटिव। अब यहाँ ये क्वेश्चन बनता है कि rpower 52 वीक हाई पे है, एक साल में लगभग 2024 में 103 परसेंट, 103 परसेंट बढ़ा है, तो क्या यहाँ से एग्जिट लेना चाहिए या अभी भी मल्टीबैगर है? ऐसे आपके मैक्सिमम क्वेरी रहे होंगे। तो इस क्वेरी को समझने से पहले मैं चाहूंगा कि ये जो प्रीमियम टेलीग्राम है इसको ज्वाइन करें, सभी बाजार का अपडेट आपको बिल्कुल फ्री में मिलेगा। यहाँ ये क्या कह रहा है इसको सबसे पहले समझने की कोशिश करेंगे। Share of Reliance Power extending upward इतना इतना, ये जो भी एनालिस्ट हैं उसकी बातों को समझेंगे। प्रेफरेंशियल इशू या qualified institutional right issue, foreign currency, कुछ भी हो सकता है एक फंड रेज को लेकर के। यहाँ देखेंगे फ्यू टेक्निकल एनालिस्ट क्या सजेस्ट कर रहे हैं उसको समझेंगे। रवि सिंह जो है रिटेल रिसर्च रेलिगेयर ब्रोकिंग का, वो कह रहा है कि investor should not enter at the current level as the risk reward ratio नहीं फेवरेबल है और चाहे तो प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। SEBI registered research analyst A R Ramcharan क्या कह रहे हैं कि Reliance Power is bullish but also overbought on daily chart with resistance 52। ये लोग मेरी बातों को ही कह रहा है और कह रहा है कि level as a daily close below 43 can lead this stock to again at the price of around 35, 43 के नीचे की क्लोजिंग 35 तक का ट्रेंड दिखा सकता है। डिलीवरी बेटर है, technical trend is also looking good. 3 अक्टूबर याद रखेंगे जब इस स्टॉक में फंड रेज को लेकर के यहाँ देखेंगे 3 अक्टूबर को फंड रेज को लेकर के एक मीटिंग होनी है। और आज के वॉल्यूम देखें तो 16 करोड़ के आसपास का है, one crore thirty six lakh seventy thousand seven seventy three buyers अभी भी ऊपर के प्राइस पे बिडिंग करके रखे हुए हैं और मेरे व्यूज अभी भी स्ट्रांग है। और मुझे लगता है कि ये स्टॉक पहले तो सेक्टर देखें, सेक्टर ने एक लेवल को ब्रेकआउट करा, रिट्रेस करा और अगेन ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। अगर ये इस लेवल को तोड़ देता तो वीकनेस माना जाता, लेकिन यहाँ मैं अगर RELIANCE POWER को दिखाऊं तो RELIANCE POWER ने अपने पहले वाला जो कंसोलिडेट जोन था, यहाँ देखेंगे पहले वाला ये कंसोलिडेट जोन, ये ट्रेंड लाइन, दोनों ही लाइन को ब्रेकआउट करा। अब ये स्टॉक प्रोबेबली जब तक 40 के नीचे नहीं आता है, 40 भी छोड़ दें, जब तक ये स्टॉक 48 के नीचे नहीं जाता है, 48 हाँ 48 के नीचे नहीं जाता है, ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है और प्रोबेबली 65, 68, 74 जैसा लेवल को हिट करते दिखेगा। मिनिमम 48 के नीचे की वीकली क्लोजिंग चाहिए, तभी हम निगेटिव ट्रेंड एक्सपेक्ट करेंगे। और मुझे लगता है कि जो वॉलेटिलिटी है वो आपको तीन अक्टूबर यानी परसों आपको कुछ भी वॉलेटिलिटी दिखेगी। और फंडरेज को लेकर के भी अगर इन्वेस्टर की, चूंकि यहाँ ये फ्रेश बाइंग हो रही है, फ्रेश डिमांड क्रिएट हो रहा है, जिसके कारण सप्लाई को तो एग्जॉस्ट कर ही रहा है और ऊपर के प्राइस।